Hello friends, welcome back. स्वागत है आप सभी का। तो इस चैनल पर हम आपको नेक्स्ट डे के लिए बताते हैं कि कौन सा डाटा आ रहा है और उसका क्या इंपैक्ट रहने वाला है forex currency pairs के ऊपर और कमोडिटीज़ के ऊपर। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं कि 1 February 2024 के लिए यानी कि थर्सडे के लिए कौन सा डाटा आ रहा है। और दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट डाटा आ रहा है थर्सडे को, और आपको जितने भी forex currency पेयर है उनमें सबसे ज़्यादा forex currency पेयर इससे कवर हो जाएंगे और साथ ही जो क्रूड ऑयल है वो भी इसमें कवर होगा और साथ ही यहाँ पर नेचुरल गैस भी कवर होगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट डाटा आ रहा है। और चलिए अब हम शुरुआत कर लेते हैं। यहाँ पर जो सबसे पहला डाटा यहाँ पर आ रहा है वो आ रहा है ट्वेल्व थर्टी ए एम पर। ट्वेल्व थर्टी ए एम पर, जी हाँ, अभी थोड़ी देर बाद, यानी कि अगर अभी जो है मैं वीडियो बना रहा हूँ दस बजे के आसपास, तो साढ़े बारह बजे बिल्कुल मिडनाइट को डाटा आने वाला है और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट डाटा आने वाला है जिसका बेसब्री से हर बार इंतज़ार रहता है, और वो है यूनाइटेड स्टेट्स का डाटा, फेड का इंटरेस्ट रेट का डाटा। और ये जो फेड का इंटरेस्ट रेट होता है इसके इर्द गिर्द ही पूरी इकोनॉमी, वर्ल्ड की पूरी इकोनॉमी इसके आसपास ही घूमती है कि ये कितना होगा। और इसकी वजह से जो क्रूड ऑयल है, चाहे गोल्ड है, चाहे सिल्वर है, ये सारे के सारे जो हैं वो इम्पैक्ट उनके ऊपर पड़ता है। और जितने भी करेंसी पेयर हैं पूरे वर्ल्ड में उन सब के ऊपर इसका इम्पैक्ट पड़ता है। इतना पावरफुल ये डाटा है। और 5.50 ये पिछली बार था और इस बार भी ये 5.50 ही रहने की उम्मीद है। और ये इतना ही आता है अगर, तो उसकी वजह से यहाँ पर जो DXY है वो नीचे की ओर को गिर सकता है अगर ये इतना का इतना ही रहता है तो। और अगर यहाँ पर ये DXY नीचे को गिरेगा तो उसके अपोजिट, बिल्कुल अपोजिट जो चलता है वो होता है EURUSD, वो ऊपर की ओर को जाएगा। और लेकिन अगर ये इससे ज़्यादा आता है तब तो DXY बहुत ऊपर को जाएगा, और अगर ये 5.50 से कम आता है तब तो डेफिनेटली DXY नीचे की ओर को ही गिरना है। अगर इतना भी रहता है तब भी नीचे को ही गिरना है। और इसके अलावा आप कोई भी कहीं पर भी देख लीजिए, अगर DXY यहाँ पर कमज़ोर होता है तो उसकी वजह से जो क्रूड ऑयल और USOIL है, क्रूड ऑयल हो गया, USOIL हो गया, ये सारे के सारे जो हैं वो ऊपर की ओर को जाएंगे। और साथ ही गोल्ड और सिल्वर, सिल्वर भी ऊपर की ओर को जाएंगे, क्योंकि अगर DXY कमज़ोर हुआ तो ये सारे सारे के सारे मजबूत होंगे। तो इसकी वजह से यहाँ पर ये सारे के सारे ऊपर की ओर को जाएंगे। तो आप साढ़े बारह बजे ज़रूर यहाँ पर नज़र रखिए इसके ऊपर। सेकंड जो डाटा यहाँ पर आ रहा है दोस्तों वो आ रहा है सिक्स ए एम पर। सिक्स ए एम पर AUDUSD के ऊपर इसका इम्पैक्ट पड़ेगा। और यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया का डाटा है, ये ऑस्ट्रेलिया का डाटा है और उसका जो है बिल्डिंग अप्रूवल्स का डाटा है ये। तो बिल्डिंग अप्रूवल 1.6 पिछली बार थे, 0.5 इस बार रहने की उम्मीद है, घटने की उम्मीद है। अगर ये घटता है तो AUDUSD भी नीचे की ओर को जाएगा। ये फॉरकास्टेड होता है दोस्तों, ये जो सेकंड बताता हूं मैं, ये फॉरकास्टेड होता है और फिर एक्चुअल जो है जब टाइम होता है उस टाइम हमें पता लगता है। तो यहाँ पर थर्ड जो है वो आ रहा है 7:15 पर डाटा आ रहा है सुबह सुबह, और वो चाइना का डाटा आ रहा है। आप देख सकते हैं कि आज भी डाटा आया था चाइना का और अब कल भी आ रहा है, यानी कि थर्सडे को भी डाटा आ रहा है चाइना का। और वो काइक्सिन, काइक्सिन जो है वो एक डाटा की एक बहुत बड़ी कंपनी है वहाँ पर।
तो वो ये मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डाटा लेकर के आ रहे हैं। मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डाटा होता है परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स का डाटा। परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स यानी कि जो मैनेजर जो कि परचेजिंग करते हैं रॉ मटेरियल की, वो कितनी ज़्यादा परचेजिंग कर रहे हैं। अगर वो ज़्यादा परचेजिंग कर रहे होते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि वो फ्यूचर के लिए सोच रहे हैं कि और ज़्यादा संभावनाएँ हैं प्रोडक्ट के बिचने, बिकने की, जो कि एक हेल्दी इकोनॉमी को दर्शाता है। लेकिन अगर पीएम, पीएमआई कम होता है यानी कि परचेजिंग जो, जो मैनेजर्स होते हैं वो परचेजिंग कम कर रहे होते हैं रॉ मटेरियल की, तो इसका मतलब है कि वो फ्यूचर से ज़्यादा उनको उम्मीद नहीं है। तो वो चीज़ इकोनॉमी को भी इंडिकेट करती है। इसलिए यहाँ पर अगर ये चीज़ बढ़ी हुई आती है, यहाँ पर जो पिछली बार था वो 54.9 था, इस बार I am sorry यहाँ पर 50.8 था, यहाँ पर 50.8 था ये पिछली बार, और इस बार भी 50.8 ही रहने की उम्मीद है। अगर ये इतना का इतना रहता है, अगर नहीं बढ़ता है तब भी वो एक अच्छी चीज़ नहीं होती है उस कंट्री के लिए। तो चाइना में अगर ऐसा होता है तो उसका सीधा सीधा असर जो है वो क्रूड ऑयल और USOIL के ऊपर पड़ेगा, उसमें भी गिरावट हमें देखने को मिल सकती है, क्योंकि चाइना जो है वो नंबर वन इंपोर्टर है दुनिया का क्रूड ऑयल में, तो इस वजह से यहाँ पर इसके ऊपर इंपैक्ट ज़रूर देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आप ज़रूर नज़र रखिए। और नेक्स्ट जो डाटा है वो बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो डाटा है हम आपको टेलीग्राम चैनल पर भी बता देते हैं। अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और वहाँ पर आपको मिल जाएगा हमारा चैनल और उसे ज्वाइन कर लीजिए। नेक्स्ट जो डाटा यहाँ पर आ रहा है दोस्तों वो भी बहुत इंपॉर्टेंट डाटा आ रहा है, स्पेशली जो अगर आप निफ्टी, बैंक निफ्टी में ट्रेडिंग करते हैं तो, या फिर आप इंडियन स्टॉक्स में ट्रेडिंग करते हैं तो, क्योंकि इंडिया का डाटा आ रहा है और साथ ही यूएसडी आईएनआर के ऊपर भी इंपैक्ट पड़ेगा अगर आप उसमें ट्रेडिंग करते हैं तो। और इंडिया का यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डाटा आ रहा है, उनके भी परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स का डाटा आ रहा है, 54.9 पिछली बार था, इस बार अगर ये इससे ज़्यादा आता है तो वो अच्छा होगा इंडिया के लिए और कंपनीज के लिए भी अच्छा होगा, निफ्टी के लिए भी अच्छा होगा। और अगर ये इससे कम आता है तो स्पेशली निफ्टी के लिए अच्छा नहीं होगा। बैंक निफ्टी पे बहुत ज़्यादा असर नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन निफ्टी के ऊपर देखने को मिलेगा क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई है। सर्विस पीएमआई होता तो उसका इंपैक्ट जो है बैंक निफ्टी पर होता क्योंकि वो सर्विस सेक्टर है। मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज के ऊपर जो कि निफ्टी की कंपनीज होती हैं तो उनके ऊपर हमें असर देखने को मिलेगा। तो इसके ऊपर आप नजर रखिए। और दोस्तों नेक्स्ट जो डाटा है वो भी इंडिया का ही डाटा है, क्योंकि नेक्स्ट डे यहाँ पर जो है इंडिया का यूनियन बजट का डाटा आ रहा है। यूनियन बजट जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्ले करेगा रोल अपना यहाँ पर। और यूनियन बजट में जो बजट आता है वो बजट जो है पूरी की पूरी बैंकिंग इंडस्ट्री और नॉन बैंकिंग मीन सर्विस और मैन्युफैक्चरिंग दोनों की दोनों इंडस्ट्रीज के ऊपर इंपैक्ट डालेंगे। निफ्टी, बैंक निफ्टी पर बहुत खतरनाक असर पड़ने वाला है। अगर अच्छा बजट आता है तो बहुत बढ़िया जाएंगे दोनों ऊपर, बिल्कुल रॉकेट की तरह। लेकिन अगर अच्छा बजट नहीं आता है, और पूरी की पूरी ऐसी उम्मीद है कि बजट अच्छा ही आएगा, क्योंकि अब थोड़े टाइम के बाद जो है वो इलेक्शंस भी होने वाले हैं, तो कोई भी आ, सरकार जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो बिल्कुल भी नाराज़ नहीं करना चाहती लोगों को, इसलिए जो है बहुत बढ़िया बजट आने की पूरी की पूरी उम्मीद है और निफ्टी और बैंक निफ्टी में अच्छे हमें मूव देखने की पूरी की पूरी उम्मीद है, संभावना है। तो आप उसके ऊपर नजर रखिए दोस्तों। और जो नेक्स्ट यहाँ पर डाटा आ रहा है वो आ रहा है टू थर्टी पी एम पर और ये EURUSD के ऊपर इंपैक्ट डालेगा क्योंकि पूरे के पूरे यूरोप का भी यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डाटा आ रहा है। तो आप देख सकते हैं कि बहुत सारी कंट्रीज़ का मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डाटा आ रहा है और जो है इसका अच्छा मूव आपको EURUSD में देखने को मिलेगा। अगर यहाँ पर पिछले से बार से ज़्यादा आता है तो EURUSD में हमें अच्छा मूव देखने को मिलेगा। और ये जो जो करेंसी पेयर्स हैं इनमें आप ट्रेडिंग किया कीजिए दोस्तों, बहुत ही बढ़िया हमें प्रॉफिट्स यहाँ पर देखने को मिलते हैं जब ये डाटा आते हैं तो। और दोस्तों नेक्स्ट डाटा बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप इन forex currency pairs में ट्रेडिंग करना चाहते हैं और अगर आप USOIL वगैरह में भी ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो forex trading अकाउंट होना चाहिए आपके पास। और forex trading अकाउंट के लिए आपके पास सबसे बेस्ट, दुनिया का सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला प्लेटफॉर्म जो है और सबसे ज़्यादा भरोसेमंद जो प्लेटफॉर्म है वो है एक्सनेस का प्लेटफॉर्म। मैं पर्सनली इसे यूज़ करता हूँ, इसलिए मैं आपको खुले दिल से इसे रिकमेंड भी करता हूँ। और आज तक कभी कोई दिक्कत नहीं आई, अगर कभी कोई दिक्कत आती भी है तो बिल्कुल कस्टमर केयर इनकी सर्विस बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही ज़बरदस्त। और ये आपको लाइव चैट के थ्रू आपको पूरा समाधान देंगे और आपको कोई भी दिक्कत आती है, अगर मान लीजिए कि अगर आपको डिपॉजिट में भी कभी प्रॉब्लम आ गई, आप सीधा इनके चैट बॉक्स पे चैट कीजिए, इनसे सारी प्रॉब्लम आपकी दूर होंगी। बिल्कुल भी आपका एक एक पैसा, एक एक पैसे का ये हिसाब रखते हैं और एक एक पैसे को आपका पैसा आपके पास है और साथ ही पूरी ट्रांसपेरेंसी है। तो इसलिए मैं आपको हाईली रिकमेंड करता हूँ। वीडियोस मैंने आपके लिए यहाँ पर आई बटन में बना रखी हैं, कैसे अकाउंट ओपन करना है, कैसे मनी ऐड करनी है, कैसे विड्रॉ करनी है। और अगर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो वहाँ पर भी आपको वीडियोज़ वो मिल जाएंगी। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सबसे ऊपर लिंक भी मिल जाएगा। उस लिंक पर जब आप एक्सनेस के लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप सीधा वेब पेज पे पहुंच जाएंगे एक्सनेस के और वहां पर आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। नेक्स्ट डाटा यहाँ पर आ रहा है दोस्तों वो थ्री थर्टी पी एम पर आ रहा है। आप देख सकते हैं कि बहुत इंपॉर्टेंट डाटा आ रहा है। और अगला इंपॉर्टेंट डाटा जो है वो है ओपेक की मीटिंग का। तो ओपेक की मीटिंग होने वाली है और उसमें पूरी उम्मीद है कि वो अपनी प्रोडक्शन को कट कर सकते हैं। अगर वो प्रोडक्शन को कट करते हैं दोस्तों, क्रूड ऑयल की प्रोडक्शन को अगर वो कट करते हैं तो क्रूड ऑयल बहुत ऊपर जाने वाला है कल। तो साढ़े तीन बजे आप ओपेक की मीटिंग पे नजर रखिए, साढ़े तीन बजे आप USOIL और क्रूड ऑयल पे नजर रखिए, आपको यहाँ पर मूव देखने को मिल सकता है साढ़े तीन बजे। इसके अलावा साढ़े तीन बजे ही थ्री थर्टी पी एम पर ही अगेन यूरोप का डाटा आ रहा है और उसका इंपैक्ट जो है वो EURUSD के ऊपर ही पड़ेगा, क्योंकि यूरोप का सीपीआई का डाटा यानी कि इन्फ्लेशन का डाटा आ रहा है। 2.9 से 2.7 होने की उम्मीद है। 2.7 अगर ये होता है तो EURUSD नीचे की ओर को गिरेगा और अगर ये 2.9 से ज़्यादा आता है तो EURUSD ऊपर की ओर को जाएगा और डेफिनेटली जाएगा अगर ये ऐसा डाटा आता है तो। आप इसके ऊपर ज़रूर नज़र रखिए और आपको अच्छा मूव यहाँ पे देखने को मिलेगा, क्योंकि सीपीआई का डाटा जो होता है वो इन्फ्लेशन का डाटा होता है और उसी के ऊपर उनका इंटरेस्ट रेट जो है वो इम्पैक्ट डालता है, इंटरेस्ट रेट भी उसी से डिसाइड होता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट डाटा होता है किसी भी कंट्री के लिए सीपीआई का डाटा, मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ।
नेक्स्ट जो यहाँ पर डाटा हमें देखने को मिल रहा है नाइन्थ डाटा, वो है 5:30 पीएम पर। जैसा कि मैंने आपको शुरू में बताया था, बहुत इंपॉर्टेंट डाटा आ रहे हैं और ये डाटा भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जीबीपी यूएसडी के ऊपर इंपैक्ट डलेगा और इंग्लैंड का डाटा है, इंग्लैंड का इंटरेस्ट रेट का डिसीजन है, इंटरेस्ट रेट डिसीजन जो कि सीपीआई के डाटा के बाद आता है। जैसे अभी मैंने पिछला डाटा बताया आपको यूरोप का डाटा सीपीआई का, अब उनका अगला डाटा आने वाला है इंटरेस्ट रेट का, और इनका अभी आया था, अब इनका आया है इंटरेस्ट रेट डिसीजन का डाटा और 5.25 इस बार है, पिछली बार, पिछली बार भी 5.25 था, इस बार भी होने की इतनी ही उम्मीद है। अगर ये इससे ज़्यादा आता है तो जीबीपी ऊपर को जाएगा, अगर इससे कम आता है तो जीबीपी नीचे को जाएगा, और अगर ये इससे इसके बराबर ही रहता है तब भी जीबीपी यूएसडी नीचे की ओर को गिर सकता है। आप साढ़े पाँच बजे इसके ऊपर नजर रखिए। और जो नेक्स्ट यहाँ पर डाटा आ रहा है वो आ रहा है सेवन पीएम पर, और यूएस का इनिशियल जॉबलेस क्लेम का डाटा है। इनिशियल जॉबलेस क्लेम्स जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है उसका। यहाँ पर मीन्स ऐसे लोग जो कि जॉबलेस हुए हैं और अभी सबसे पहली बार उन्होंने रजिस्टर करवाया है खुद को यूनाइटेड स्टेट्स में जॉबलेस होने के लिए, तो उनका डाटा है। और अगर ये डाटा कम आता है तो मीन्स जॉबलेस लोगों की संख्या कम है, तो इसका इंपैक्ट अच्छा पड़ता है DXY के ऊपर और DXY इससे ऊपर की ओर को जा सकता है। लेकिन अगर ये नेगेटिव आता है तो इसका मतलब है कि DXY जो है वो नीचे की ओर को गिरेगा और उसका बहुत अपोजिट इंपैक्ट EURUSD के ऊपर आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट जो डाटा आएगा वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, और वो डाटा 8:15 पर आएगा और 8:30 पर आएगा। 8:15 और 8:30 पर दोनों यूएस के डाटा ही आ रहे हैं और दोनों ही मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई है। ये भी मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डाटा है और ये भी मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डाटा है, और यहाँ पर ये आईएसएम एक ऑर्गेनाइजेशन है वो दे रही है, और ये सिंपल एक दूसरे ऑर्गेनाइजेशन जो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है वो दे रही है। तो दोनों के दोनों डाटा सेम है, लेकिन सबसे ज़्यादा इंपैक्ट आपको पड़ता है इसका साढ़े आठ। तो साढ़े आठ वाले डाटा का आप इंतजार कीजिए थोड़ा सा। 47.4 ये पिछली बार था और 47.2 होने की उम्मीद है, और अगर ये इतना आता है या इससे भी कम आता है तो DXY में बहुत गिरावट देखने को मिलेगी और EURUSD में ऊपर की ओर को जाएगा। और लेकिन यही नहीं, हमेशा मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई जो है वो जैसा कि मैंने आपको बताया कि कंपनी से रिलेटेड है। जैसे चाइना का डाटा जो है वो USOIL और क्रूड ऑयल पे इंपैक्ट डालता है, वैसे ही जो यूनाइटेड स्टेट्स का डाटा है वो भी, उनका भी मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई का डाटा USOIL और क्रूड ऑयल के ऊपर इंपैक्ट डालता है और बहुत ज़्यादा इंपैक्ट डालता है दोस्तों। तो इसका इंपैक्ट जो है वो USOIL और क्रूड में भी आपको देखने को मिलेगा। तो अगर यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई बढ़ा हुआ आता है तो USOIL और क्रूड ऑयल बहुत ऊपर जाएंगे, और अगर ये कम आता है तो USOIL और क्रूड ऑयल भी नीचे को जाएंगे। तो इनके ऊपर आप नजर रखिए दोस्तों। और ये है डाटा जो कि आ रहा है, बहुत ही बढ़िया डाटा यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है पूरा दिन भर, और बहुत बढ़िया इंपैक्ट हमें देखने को मिलेंगे और बहुत अच्छे प्रॉफिट्स भी हमें लेने को मिलेंगे। तो I hope आपको ये वीडियोस पसंद आ रही है। अगर वीडियोस पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then have a nice day, good bye and stay safe.